देखे ये इस वक्त मेरे हाथ में T-72 का गोला है जो टेंकिस्ट अभी रियल में फायर करने वाले हैं युक्रेन के बेस पर फायर करने वाले हैं और उसके बाद तुरंत हमें यहां से भागना होगा तो कि जबाभी कारभाई में वहां से भी गोले होगे और इन्होंने कहा कि इसको किसी बाद में गिरने मत देना वरना फिर क्या होगा वो आप समझी सकते हैं कि इतना बड़ा गोला यहां गिरेगा तो तो यह अब यहां पर गोले दागने वाले हैं और हम लोग उसकी यहां पर रेकॉर्डिंग करेंगे ताकि हम आपको दिखा सके लेकिन यकीन मानि जो गोला भी दागा जाएगा वो रियल का गोला है और वो कोई भी एक्सपर्ट आपको बता देगा सामने में जो अवदीवका डारेक्शन में जो पोजिशन है वहां पर गोला दागा जाएगा और मुझे साबधानी के साथ यहां पर बैठना इसलिए है क्योंकि बहुत भ यहां पर रियल फाइट होते वे और यह उसकी तयारी करने है जहां पर यह रियल गोला दागेंगे और टैंक के भीतर अब वो उस गोले को प्लेस करने हैं उस गोले से फायर करने वाले हैं और मैं उसकी आवाज सुनना हूँ मैं सच में बताऊं तो मेरे लिए यह पहला अन की टीम वार जोन में टी-72 टेंक के उपर सवार जहां पर टी-72 टेंक से युक्रेन के डारेक्शन में गोले दागे जाने वाले हैं और वो किसी भी चन गोले दागे जाएंगे उसकी आवाज सुनाई पर सकती है और मैं यह अपने आप में बहुत डिफिकल्ट पोजिशन है आप सोचिए कि किसी भी चन गोले की आवाज में सुनाई पर सकती है उन टेंक के भीतर टेंकिस्ट जो बात कर रहे हैं वो मैं सुन पा रहा हूं वो लोग अब अगले कुछ सेकेंड के अंदर गोला दागेंगे औ आवाज आपको सुनाई पड़ी यह गोले को लगा रहे हैं टेंक में गोले से फायर करने को तैयार और अगले कुछ सेकेंड का इंदर जार और फिर लाइव गोला युक्रेंड के पोजिशन पर आपने देखा होगा कि हमने अपना हेलमेट बदल लिया है टेंकिस्ट ने मुझे अपना हेलमेट दिया है ताकि मेरे कान में उतनी धमा कि आवाज ना सुनाई पड़े और मुझे इस हरा क्या गया कि मैं जुग जाओ और अब देखें टैंक के बीतर कुछ साउंड मुझे सुनाई पढ़ रहा है मुझे नहीं पता अंदर क्या कुछ हो रहा है क्योंकि टैंक के अंदर की चीजे मुझे नहीं पता है और अब वो गोले दागने की तैयारी में है निसे तोर पर देखे रिपोर्टिंग के दर्म्यान इस तरह के चन आते हैं जब आपको भानक आवाज थी टैंक खिल गया मेरे लिए बहुत कुछ और आप देखे रियल गोरे लगे हैं मुझे लगता है कि अब यह समय आ गया है जब यहां से निकलना चाहिए और अब हम यहां से निकलने के लिए कहा गया क्योंकि युक्रिन की तरफ से कभी बहुत तो आपने देखा टैंक से गोले दागे गया हैं अब कभी भी उधर से गोले दागे जा सकते हैं इसलिए अब हम